Welcome बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं Sangeeta from LearnoHub, the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं math science SST absolutely free at LearnoHub dot com. हमारी न्यू सीरीज ICSE स्टार्ट हो रही है, जहां पर मैथ साइंस एसएसटी के सभी वीडियोस आपको मिलेंगे बिल्कुल फ्री एट LearnoHub dot com. बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे ICSE क्लास 6। टॉपिक हमारा है द Egyptian Civilization। चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। सबसे पहले बात करेंगे कि हमारे कौन-कौन से टॉपिक्स यहाँ कवर होंगे। तो चैप्टर आपका पूरा कवर होगा। टॉपिक्स आपके कौन-कौन से आइए देख लेते हैं। लोकेशन एंड Origin, सबसे पहले हम लोग इसको जानेंगे, फिर बात करेंगे हम लोग Main Characteristics of the Egyptian Civilization। ठीक है, तो इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, जैसे कि, आर्किटेक्चर हो गया, Town Planning वगैरह हो गई, ठीक है, ऑक्यूपेशन हो गया, ये सारी चीज़ें हम लोग यहाँ पर समझेंगे। ठीक है, decline of the Egyptian civilization, Egyptian civilization का अंत कैसे हुआ, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा आज का चैप्टर। सबसे पहले बात करेंगे हम लोकेशन एंड Origin। तो एंशिएंट इजिप्ट की बात अगर हम करें, जिस सिविलाइजेशन को हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है, तो जैसे अदर, अ, रिवर वैली सिविलाइजेशन के बारे में हम लोगों ने पढ़ा जो कि रिवर के आसपास डेवलप हुई, उसी तरह से इजिप्ट सिविलाइजेशन जो थी ये भी रिवर वैली के आसपास डेवलप हुई। कौन सी रिवर थी? रिवर का नाम था नाइल रिवर। ठीक है, the Nile valley. Ancient Egypt like other early civilizations developed in a river valley. ठीक है, Nile river valley. The Nile river was at the centre of the entire civilization. अब आप अगर सिविलाइजेशन को देखिए, ठीक है, यहाँ पर अगर आप देखोगे मेम्फिस, थीब्स, इन सब के बारे में आप आगे अभी डिस्कस हम लोग करेंगे। तो अगर हम लोग देखते हैं, ठीक है, तो ये जो सिविलाइजेशन है ये कहाँ पर हुआ है? नाइल रिवर के आसपास। तो नाइल रिवर क्या है? इस पूरी सिविलाइजेशन का वो क्या है? सेंटर है। साथ ही साथ एक चीज़ और हम लोग देखते हैं कि जो ये सिविलाइजेशन है इजिप्ट सिविलाइजेशन, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट पार्ट इसका नॉर्थ की तरफ है जिसे कि लोअर पार्ट कहा गया है। सेकेंड पार्ट इसका साउथ की तरफ है जिसको कि अपर पार्ट कहा गया है। ठीक है, तो ये सिविलाइजेशन जो था वो जितने पार्ट में फ-, था, ठीक है, जहाँ पर सेटलमेंट हुआ था वो तो था, बाकी जो पोर्शन था वो हार्ड स्टोन, डेजर्ट, इन सब से बना हुआ था, जिसकी वजह से इसको क्या बोला गया था कि ये इन्वेजन से रस-, रक्षा करता है। बाहरी जो आक्रमण होते हैं, जैसे अगर आप इंडिया का मैप देखोगे तो क्या है, हमारे एक साइड पे हमें इंडियन ओशन जो है उसके लिए बोला जाता है कि वो हमारी रक्षा करता है, दूसरे साइड पे हिमालय है जो कि हमारी रक्षा करता है, है ना। तो ये सब क्या है, एक नेचुरल बैरियर का काम करते हैं। उसी तरह यहाँ पर भी ये जो डेजर्ट वगैरह है ये क्या है, ये इस Eqypt Civilization:Society के लिए नेचुरल बैरियर का काम करता था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। हम देखते हैं कि Eqypt Civilization:Society जो है वो नाइल रिवर के आसपास ही डेवलप हुई। यहाँ तक कि जो नाइल रिवर है उसी की वजह से कह सकते हैं Eqypt Civilization:Society जो थी वो डेवलप हुई थी। ठीक है, तो इसी वजह से हिस्टोरियन हेरोडोटस जिन्होंने बोला था Eqypt Civilization:Society के लिए कि Eqypt Civilization:Society जो है गिफ्ट ऑफ द नाइल है, ठीक है, नाइल रिवर का वो गिफ्ट है। चलिए आगे समझते हैं क्यों ऐसा कहा था, क्या खूबियाँ थी। एक तो हम लोगों ने भी बात की कि, अ, जो इटि-, अ, जो अभी हम मैप पे हम लोगों ने देखा था, तो ये जो सिविलाइजेशन है इसके आसपास क्या था कि सैंडस्टोन थे, डेजर्ट थे, ये सारे क्या थे, अ, नेचुरल बैरियर का काम करते थे कि बाहरी लोग जो थे वो अंदर नहीं आ सकते थे पहले। ठीक है, जिसकी वजह से जो स्टार्टिंग में जो सब जब सिविलाइजेशन हुआ, जो लोग वहाँ पर सेटल हुए वो लोग बाकायदा आराम से वहाँ पे हट्स बना सके, डोमेस्टिकेशन कर सके एनिमल्स का, ठीक है, आ, क्रॉप जो था वो ग्रो कर सके, ये सारी चीज़ें कर सके क्योंकि वहाँ पर नेचुरल बैरियर था। अब बात करते हैं the Nile river was a fertile strip of land and the river provided water for irrigation. हमने पहले भी देखा था, पहले की सिविलाइजेशन में भी, कि रिवर वैली के आसपास थी जिसकी वजह से उ-, वहाँ की लैंड जो थी वो फर्टाइल थी। वही चीज़ यहाँ भी थी कि नाइल रिवर जो थी उसमें without fail every year flood आते थे, जिसकी वजह से वो जब ओवरफ्लो हो जाती थी और जब वापस जाने लगती थी तो वहाँ की लैंड पर वो ब्लैक फर्टाइल सॉइल छोड़ के जाती थी, जिसकी वजह से क्रॉप ग्रो करना आसान होता था और क्रॉप भी बहुत अच्छी होती थी। ठीक है, तो ये इसका रीज़न रहा। The Nile river was the main transportation channel, help developed trade relations. ठीक है, तो नाइल रिवर जो थी तो उस क्या था, वो ट्रांसपोर्टेशन के लिए भी अच्छी थी कि वहाँ से ट्रांसपोर्टेशन भी हो जाता था, मेन ट्रांसपोर्टेशन चैनल थी, जिसकी वजह से आगे हम देखते हैं ट्रेड रिलेशंस जो थे, ठीक है, Eqypt Civilization:Society इजिप्शियन के लिए, तो वो भी अदर कंट्रीज़ के लिए आसानी थी, अदर कंट्रीज़ के साथ वो आसानी थी। The desert served as natural barriers from foreign invasions, इसके बारे में तो अभी हम लोगों ने बात कर ली। तो ये सारे कह सकते हैं खूबियाँ थी जिसकी वजह से गिफ्ट ऑफ द नाइल कहा गया Eqypt Civilization:Society को। चलिए अब हम देखते हैं एंशिएंट Eqypt Civilization:Society जो थी इसका डिवीजन, या कह सकते हैं पहले कि टाइम पीरियड इसका क्या से कहा, क्या रहा। तो टाइम पीरियड की बात करें तो वो लगभग 3000 से 1100, मतलब लगभग, अ, जो Eqypt civilise, ancient Eqypt Civilization:Society चली, ये चली 2000 ईयर्स तक। ठीक है, अब एंशिएंट Eqypt Civilization:Society जो थी उसे 3 पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। फर्स्ट पार्ट जो था वो था ओल्ड किंगडम, सेकंड पार्ट, पार्ट जो था वो था middle kingdom and third part जो था वो था न्यू किंगडम। ठीक है, अब इनका टाइम पीरियड भी हम लोग देख लेते हैं। तो जो आपका ओल्ड किंगडम था वो था 3000 BCE से 2000 BCE का टाइम पीरियड। फिर मिडिल किंगडम 2000 BCE से 1700 BCE का टाइम पीरियड। फिर आता है न्यू किंगडम जो था 1600 टू 1100 BCE का टाइम पीरियड।
अब आपने ध्यान दिया इसमें एक चीज़ कि हम लोगों ने देखा 3000 से 2000 बीसीई तक जो था वो था ओल्ड किंगडम, फिर 2000 से 1700 मिडिल किंगडम, फिर हम देख रहे हैं न्यू किंगडम जो है वो 1600 से है, यानी कि 1700 से 1600 के बीच का जो टाइम है, यानी ये जो 100 ईयर्स हैं ये कहाँ गए, ठीक है। तो ये कहाँ पर गए अगर इसकी बात करें तो इस समय में ट्राइब, ठीक है, ट्राइब्स जो थे वो उनका भी अटैक हुआ करता था, तो ट्राइब हाइक्सॉस जो थे, ठीक है, उनका यहाँ पर शासन था, ठीक है, हाइक्सॉस ट्राइब थे, उनका यहाँ पर शासन था। और उसके बाद हम देखते हैं वापस से आ जाती है न्यू किंगडम, ठीक है। तो इसलिए इस तरह से हमने देखा कि थ्री पार्ट्स में इसका डिवीजन है। अब बात करते हैं main characteristics of the Egypt civilization की, ठीक है। तो इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या थे इस पे हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आते हैं Town Planning. यहाँ की Town Planning कैसी थी? तो जब हम Town Planning की बात करते हैं तो कुछ लोगों का मानना है, आ, देखा जाए तो इसमें कंटिन्यूसली डिबेट चल रहा चल रहा है कि किस तरीके की थी। तो कुछ लोगों का कहना है कि ये वेल प्लान्ड थी, कुछ लोगों का कहना है ऑर्गेनिकली डेवलप थी। लेकिन फिर भी अगर कंक्लूजन की बात करें तो ये सिटी जो थी वो इस तरीके से थी कि इस सिटी का कुछ पार्ट जो था, ठीक है, some cities in Egypt are thought to have been planned, ठीक है, कुछ पार्ट जो था वो प्लान्ड था और कुछ पार्ट जैसे कि तीब्स हो गया, मेम्फिस हो गया, ये ऑर्गेनिकली डेवलप्ड थे, ठीक है। तीब्स, मेम्फिस हम लोगों ने स्टार्टिंग में इनके बारे में बात की थी। City were plan based on proximity to a water source, ठीक है, वाटर सोर्स के आसपास ये डेवलप हुई थी। साथ ही साथ साथ यहाँ पर हाइट का भी ध्यान रखा गया था, and the height of the location above the flood plains of the Nile, ठीक है। तो जो भी रिवर होती है जाहिर सी बात है कि उसमें फ्लड प्लेन्स आते ही आते, फ्लड्स आते ही आते हैं, ठीक है। तो जो फ्लड प्लेन्स थे उनका ध्यान रखते हुए ऊंचाई पर इसको सेटल किया गया था। ये जो सिविलाइजेशन था, ठीक है, जो सिटीज़ जो ये बसी थी ये ऊंचाई पर बसी थी, ठीक है, जो फ्लड प्लेन्स थे उनसे ऊंचाई पे। और एक चीज़ कि इस रिवर को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, अभी हम लोगों ने स्टार्टिंग में इसका जिक्र भी किया था कि जो नदर्न पार्ट था वो लोअर सिटी था, ठीक है, एंड सदर्न पार्ट जो था वो अपर सिटी था, ठीक है। तो डिवीजन ऑफ द सिटीज हमने देखा टू पार्ट्स में थी, lower and upper, southern and northern part के, ठीक है। अब बात करते हैं हम स्ट्रीट्स किस तरीके से थी। तो streets cut at right angles into narrow street that divided the city into blocks और ग्रिड, ठीक है। तो यहाँ पर राइट एंगल बनता था, यानी कि जैसे अगर हम बात करें स्ट्रीट्स किस तरीके से थी, ठीक है, एक तो पैरेलल थी, ठीक है, फिर उसके बाद अगर हम बात करें कि ये क्या थी, राइट एंगल कट करती थी, तो ये आपका देखिए राइट एंगल यहाँ पर बन रहा है, ठीक है, ऐसे स्ट्रीट्स जा रही ना तो राइट एंगल। अब यहाँ पर मान लीजिए कि एक तरह से चौराहा जो है वो बन रहा होगा, ठीक है, तो स्ट्रीट्स जो थी वो क्या थी, वो राइट एंगल्स बनाती थी और जो घर बसे होते थे, जो घर बने होते थे वो कैसे थे, वो इन्हीं रोड्स के आसपास ही बने थे, जिससे कि क्या बना था, एक ग्रिड पैटर्न बना होता था, ठीक है। ग्रिड पैटर्न देखने को मिल रहा है ना, तो ग्रिड पैटर्न या फिर ब्लॉक्स जैसा देखने को ये मिल रहा है। तो इस तरीके का पैटर्न था कि घर जो थे इस तरीके से बसे हुए थे। अब बात करते हैं इन लेटर रिकंस्ट्रक्शन, बाद में रिकंस्ट्रक्शन हुआ तो बाद में जब रिकंस्ट्रक्शन हुआ तो जो ये ग्रिड पैटर्न था या फिर ब्लॉक पैटर्न था ये बाद में चेंज हो गया। अब बात करते हैं बिल्डिंग्स कैसी होती थी। तो जब बिल्डिंग्स की बात करेंगे तो बिल्डिंग्स जो थी वो टू पार्ट्स में डिवाइड थी। फर्स्ट पार्ट जो था वो ड्वेलिंग हाउसेस होते थे एंड सेकंड जो होता था वो पब्लिक हाउसेस होते थे या फिर कह सकते हैं पब्लिक बिल्डिंग्स होती थी, ठीक है। ड्वेलिंग हाउसेस जो कि कह सकते हैं रहने की जगह होती थी लोगों की रिहायशी, ठीक है। पब्लिक जो कि सबके लिए होते थे, ठीक है, पर्टिकुलर वो किसी का घर नहीं होता था, वहाँ और लोग भी जा सकते थे, ठीक। अब बात करते हैं सबसे पहले हम लोग ड्वेलिंग हाउसेस जो थे यानी कि जहाँ पर लोग रहा करते थे वो किस तरीके के होते थे। तो ड्वेलिंग हाउसेस की बात करें तो houses were built around built around the intersection of two major roads, ठीक है। तो हाउसेस जो होते थे टू मेजर रोड के इंटरसेक्शन पे बने होते थे, जैसा कि अभी हम लोगों ने जिक्र किया था कि टू रोड्स जो थी इनका इंटरसेक्शन जो था इसी के अराउंड बनते थे, ठीक है। तो इस तरीके से घर जो थे वो बने होते थे। सन बेक्ड ब्रिक्स जो कि हम जब बेक हो जाती थी ब्रिक तो जाहिर सी बात है मजबूत हो जाती थी, तो उसका यूज़ होता था, ठीक है, घरों को बनाने में। रूफ कैसी होती थी? रूफ जो होती थी वो प्लेन होती थी। नंबर ऑफ रूम्स की बात करें कि नंबर ऑफ रूम्स कैसे होते थे या कितने होते थे, वो डिपेंड करता था सोसाइटी पे। सोसाइटी यानी कि सोसाइटी जैसे कि बटी होती है upper class, middle class, lower class, तो नंबर ऑफ रूम्स भी उसी पे डिपेंड करते थे। जैसे कि अगर हम बात करें लोअर क्लास तो उनके जो नंबर ऑफ रूम्स होते थे वन के पास, उनके पास वन रूम होता था, जिसके साथ अगर देखा जाए तो अटैच मतलब उसके साथ बाथरूम वगैरह नहीं होता था। अब बात करते हैं houses of the wealthy usually built of stone with pools, bathrooms and gardens. जो यानी कि अपर क्लास के लोग होते थे उनके घर जो होते थे, पहली बात कि वो स्टोरी टाइप होते थे यानी टीयर्स में बने होते थे, ठीक है, तीन मंजिला लगभग जिसको कहा जाता है घर, उस तरीके के उनके घर होते थे। नंबर ऑफ रूम्स उनके पास होते थे लगभग थर्टी, थर्टी रूम्स का उनका घर होता था। एक स्टेयर भी होती थी छत पर जाने के लिए, ठीक है। उसके अलावा स्टोन से वो बने हुए होते थे उनके घर, with pools and bathrooms, garden, ये सारी चीज़ें उनके घरों के साथ होती थी, ठीक है। कंडीशन ऑफ एवरेज हाउस, जो यानी कि मिडिल क्लास के लोग थे उनके घर कैसे होते थे, उनके घर जो होते थे वहाँ टू और थ्री रूम्स होते थे, साथ में कोर्टयार्ड होता था, किचन होता था, यानी कि आंगन और किचन के साथ इनके घर होते थे।
ठीक है, रॉयल पैलेसेस जो होते थे वो कैसे होते थे, उनकी बहुत ऊंची ऊंची दीवारें होती थी। जाहिर सी बात है रॉयल पैलेस हैं तो उनको सेफ्टी चाहिए, तो इस वजह से उनकी ऊंची ऊंची दीवारें होती थी और उनके अराउंड खाई होती थी, चारों तरफ खाई बनी होती थी फॉर प्रोटेक्शन। ठीक है, royal palaces were surrounded by moats for added protection. ठीक है, तो इस तरीके का इनका हमने देखा ड्वेलिंग हाउसेस जो थे रहने की जगह वो इस तरीके की होती थी। अब बात करते हैं पब्लिक बिल्डिंग्स, जिसमें कि टेम्पल्स आते हैं, जिसमें कि कोई भी जा सकता है, है ना। तो टेम्पल्स कैसे होते थे, temples district were better plan, ठीक है, तो ये ज़्यादा अच्छी तरीके से प्लान हुए थे and surrounded by high walls. ठीक है, इसके चारों ओर हाई वॉल्स होती थी। The temple was a huge structure with huge gateways. ठीक है, तो इस तरीके का जो पब्लिक बिल्डिंग्स जो थी वो इस तरीके का उनका स्ट्रक्चर होता था। आर्किटेक्चर एंड इंजीनियरिंग, अब इसकी बात करते हैं। तो अगर देखा जाए जो Eqypt Civilization:Town Planning का आर्किटेक्चर किस तरीके का था या इंजीनियरिंग की बात करें तो इतना ज़्यादा डेवलप था कि अभी कुछ साल पहले तक उनके जो पिरामिड्स थे उन पे रिसर्च चलती रही और आज भी चीज़ें चल रही हैं कि इतना ज़्यादा मेजरमेंट के साथ वो बना है और इतना एक्यूरेसी के साथ बना है जो किसी मशीन के बिना बनाना इम्पॉसिबल है। ठीक है, तो architects and engineer engineers built remarkable monuments such as pyramids and temples. ठीक है, तो जो उस समय के आर्किटेक्ट्स एंड इंजीनियर्स थे उन्होंने रिमार्केबल मॉन्यूमेंट्स जैसे कि जो उनके टेम्पल्स और पिरामिड्स हैं वो बनाए। The great pyramid of Giza is one of the seven wonders of the ancient world. Ancient, ancient world का one of the seven wonders में आता है गीजा पिरामिड। ठीक है, जिस तरीके से उसको बनाया गया है, ठीक, कौन सी चीज़ है, कितने एंगल पे हो, सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इनको मेजरमेंट के साथ बनाया गया है, जिसके लिए आज भी लोग जो हैं वो इसको वंडर मानते हैं। ठीक, another wonder is the Sphinx which is carved out a single block of stone. ठीक है, दूसरा जो इनका वंडर था वो क्या रहा, वो रहा स्फिंक्स जो कि सिंगल स्टोन पे बनाया गया। स्फिंक्स क्या था, स्फिंक्स ये जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये था स्फिंक्स, जिसको कि सिंगल, सिंगल स्टोन पर कार्विंग करके बनाया गया है। अब इसमें है क्या, ये एक माइथोलॉजिकल फिगर है जिसमें कि जो फेस है वो ह्यूमन का है एंड बॉडी की बात की जाए तो वो एक लायन की है। जैसे अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये आपको फुट जो है वो लायन का दिख रहा है कि जैसे कि लायन के फुट हों। ठीक है, और यहाँ पर फेस जो है वो ह्यूमन का है। ठीक है, तो ये, ये जो है ये भी उस समय के वंडर्स में आता है। अब बात करते हैं सोसाइटी की। सोसाइटी किस तरीके की थी, तो उसमें सबसे पहले बात करेंगे हम लोग सोशल स्ट्रक्चर। सोशल स्ट्रक्चर जैसा कि हम लोग और भी देखे हैं कि सोशल स्ट्रक्चर जो रहा है वो थ्री क्लासेस में डिवाइड रहा है, उसी तरह यहाँ भी सोशल स्ट्रक्चर आपको थ्री क्लासेस में डिवाइडेड मिलेगा।
फर्स्ट क्लास जो थी या फिर अपर क्लास जो थी उसमें आते थे royal families, rich land owners जिनके पास बहुत सारी लैंड होती थी, ठीक है, हाई रैंकिंग प्रीस्ट आते थे, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स आते थे एंड डॉक्टर्स आते थे। फिर आता है आपका मिडिल क्लास जहां पर आते थे merchants, manufacturer, crafts people and the lower clergy, ठीक है। फिर लोअर क्लास में आते थे पेजेंट्स एंड स्लेव्स आते थे। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि यहाँ पर सोसाइटी जो थी इन थ्री क्लासेस में डिवाइडेड थी। अब बात करते हैं फैमिली लाइफ। फैमिली लाइफ किस तरीके की थी? तो फैमिली की बात करें तो बड़ा ही, बड़ी अच्छी बॉन्डिंग होती थी फैमिली में, ठीक है। Family in ancient Egypt were close knit group. Father जो होता था वो हेड ऑफ द फैमिली होता था। विमेन जो थी वो ट्रीट की जाती थी रिस्पेक्टफुली, साथ ही साथ जो प्रॉपर्टी राइट्स थे, मतलब प्रॉपर्टीज होती थी उन पे उनका राइट होता था। इसके साथ ही बॉयज़ की बात करें तो बॉयज़ जो थे वो स्कूल जाते थे एजुकेशन के लिए एंड गर्ल्स जो होती थी वो घर पे ही घर के कामों को सीखा करती थी। इसके अलावा जो वेल्दी फैमिलीज होती थी वो एक लग्जरी लाइफ भी बिताती थी, साथ ही साथ फन भी करते थे वो लोग जब समय मिले। तो फन किस तरीके का, जैसे आज के टाइम में हम लोग को क्या है कि हम लोग को जब टाइम मिलता है तो हम लोग क्या करते हैं, आउटिंग के लिए निकल जाते हैं। उसी तरह ये लोग भी आउटिंग के लिए निकल जाते थे, वहाँ पे जाके हंटिंग करते थे, नाइल रिवर के आसपास रहते थे, तो इसलिए ये सिविलाइजेशन थी, तो इसलिए लोग क्या करते थे, जाके फिशिंग कर लिए, स्विमिंग कर लिए, सेलिंग कर लिए, ठीक है, इस तरीके के काम किया करते थे अपने फन के लिए। अब बात करते हैं फूड, इनका फूड किस तरीके का था। तो सबसे पहली चीज़ कि ब्रेड का यूज़ करते थे जो कि वीट से बनी होती थी। इसके अलावा बियर का यूज़ करते थे जो कि बार्ले से बनी होती थी, ठीक है, bread from wheat and beer from barley, ठीक है। तो स्टेपल फूड डाइट जो थी लोगों की वो ये थी। इसके अलावा इनके फूड में और भी चीज़ें इंक्लूड होती थी। क्या था, वेजिटेबल्स होते थे, फ्रूट्स जैसे कि एप्पल हो गया, डेट्स हो गया, ठीक है, पीच हो गया, इस तरीके के फ्रूट्स जो थे वो होते थे। मीट एंड डेयरी प्रोडक्ट्स जो थे, ये सारी चीज़ें इनके फूड में इंक्लूड थी। अब बात करते हैं उनकी ड्रेस की कि उनकी ड्रेस कैसी होती थी। तो ड्रेस की बात कर लें तो अर्ली इजिप्शियंस जो थे उनकी ड्रेस जो थी वो सिंपल होती थी। उसके अलावा वाइट लिनन का वो यूज़ करते थे जो कि समर के लिए बड़ा अच्छा होता है, ठीक है। दे वर अ लॉइन क्लोथ, यानी कि मेन जो होते थे वो लॉइन क्लोथ पहनते थे एंड जो विमेन होती थी वो लॉन्ग ड्रेस पहनती थी, साथ ही साथ शोल्डर स्ट्रेप्स के साथ उनकी ड्रेसेस होती थी। मेन एंड विमेन दोनों ही क्या करते थे, कॉस्मेटिक, ज्वेलरी एंड विग का यूज करते थे। आपने देखा होगा ना, अगर उनके पिक्चर्स देखो आप तो कुछ अलग से दिखते हैं, तो अलग से हेयर क्या रहते हैं, वो लोग विग पहनते थे, ठीक है। तो मेन विमेन दोनों ही कॉस्मेटिक, ज्वेलरी एंड विग इनका यूज किया करते थे। मेन जो थे उतना ही अटेंशन देते थे अपने कॉम्प्लेक्स को, और उसके अलावा अपनी हेयर स्टाइल को जितना कि विमेन देती थी, यानी कि अपने लुक्स को लेके मेन जो थे वो भी उतने ही अटेंशन दिया करते थे। अब बात करते हैं हम इनके ऑक्यूपेशन की। तो ऑक्यूपेशन देखें तो एग्रीकल्चर था, आर्ट एंड क्राफ्ट था, ट्रेड था, डोमेस्टिकेशन था एनिमल्स का, ठीक है। तो ये सारी चीज़, ये सारे इनके ऑक्यूपेशन थे। सबसे पहले बात करते हैं हम एग्रीकल्चर, और यहाँ से क्वेश्चन ये भी बनता है कि इनका मेन ऑक्यूपेशन क्या था, तो वो था एग्रीकल्चर, या फिर क्यों था ये भी हम समझेंगे। आइए, agriculture, the main occupation was farming due to which, ठीक है, क्यों था? क्योंकि सबसे पहली चीज़ इन्हें फर्टाइल लैंड मिल जाती थी नाइल रिवर के आसपास होने की वजह से। जब फ्लड आते थे तो उसकी वजह से जब वो वापस जाते थे तो फर्टाइल लैंड मिल जाती थी, ठीक है। Abundant water supply, water supply जो थी वो बहुत अच्छी थी। Means of irrigation so that good cultivation can be done throughout the year. Means of irrigation, irrigation के सिस्टम भी इनके पास थे, जिसकी वजह से पूरे वर्ष भर क्या था, या फिर कह सकते हैं थ्रू आउट द ईयर ये आसानी से क्रॉप ग्रो कर सकते थे। The main crop were wheat, barley and millet. Vegetables and fruits were also grown, ठीक है। तो मेन क्रॉप इनकी कौन सी थी? वो थी वीट, बार्ले एंड मिलेट। इसके अलावा वेजिटेबल्स, फ्रूट्स में हमने पहले भी बात की, एप्पल, फिग, पीच, डेट्स, ये सारे फ्रूट्स होते थे। इस ये सारी चीज़ें ये ग्रो किया करते थे। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, तो जिन एनिमल्स से लोगों को प्रॉफिट होते हैं वो डेंजरस नहीं होते, लोग उन्हें डोमेस्टिकेट करते हैं, ठीक है। और वही फिर अपनी ज़रूरत की चीज़ें उनसे मिलती हैं, साथ ही साथ उनके ऑक्यूपेशन में भी वो काम आता है, ठीक है। तो ये लोग भी इसी तरीके से जो एनिमल्स डेंजरस नहीं थे, इनके लिए प्रॉफिट वाले थे, उनको डोमेस्टिकेट किया करते थे। आइए देखते हैं animals such as cows, sheeps, goats, donkeys, camels, birds such as doves and geese were domesticated. तो ऐसे बर्ड्स एंड एनिमल्स को ये डोमेस्टिकेट किया करते थे। अब बात करते हैं हम आर्ट एंड क्राफ्ट की। तो आर्ट एंड क्राफ्ट की बात करें तो जो क्राफ्ट पर्सन होते थे वो बहुत ही हार्ड वर्क किया करते थे। एक तो होता है देखिए अपनी जो आर्ट है उसको खूबसूरत दिखाने के लिए, खूबसूरत बनाने के लिए। इसके अलावा ये काम करते थे एरिस्टोक्रेट के लिए, प्रीस्टली क्लासेस के लिए, जिनका कि टेस्ट, जिनकी डिमांड काफ़ी हाई हुआ करती थी, एक्सपेंसिव हुआ करती थी, ठीक है, जिसके लिए इन्हें उनकी जो डिमांड थी उसे सेटिस्फाई करने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, ठीक है। तो ये क्या थे, वेरी हार्ड वर्क करते थे, ठीक है। इसके अलावा they were skilled craft person, वो स्किल्ड क्राफ्ट पर्सन हुआ करते थे, चाहे पॉटर्स हो, चाहे वीवर्स हो, चाहे गोल्डस्मिथ हो, चाहे पेंटर्स हो, ठीक है, जो भी हों, तो वो सभी क्या थे, स्किल्ड हुआ करते थे। स्कल्पचर्स हुए, ठीक है, ये सारे लोग। इसके अलावा ये लोग अपने गॉड की, अपने किंग की जो मूर्तियाँ थी वो भी बनाया करते थे, ठीक है। अर्ली इजिप्शियंस जो थे इनकी पेंटिंग्स और इनके इन सभी चीज़ों से दिखता था कि वो अपनी जो लाइफ स्टाइल में किस तरीके से डील किया करते थे।
इसके अलावा बात करें, they built number of magnificent temples with pillared halls, they decorated with beautiful paintings of humans, animals and birds. तो इनके द्वारा मतलब इनकी पेंटिंग्स वो जो हॉल्स के पिलर्स वगैरह होते थे, टेम्पल्स वगैरह होते थे, उनको डेकोरेट किया करते थे। अब बात करते हैं ट्रेड की। तो ट्रेड में अगर देखें तो sea route and land route दोनों ही रूट, ये दोनों रूट से ये ट्रेड किया करते थे। इंटरनल ट्रेड जो इनका होता था वो सी के द्वारा, लैंड के द्वारा दोनों तरह से होता था। जो सी से होता था वो बाय बोट, बाय बार्जेस होता था एंड लैंड से जो होता था वो कैमल एंड डोंकी के द्वारा होता था, ठीक है। They built the world's first seafaring ships, ठीक है। तो वर्ल्ड की फर्स्ट सी फारिंग जो शिप्स थी वो इन्होंने बनाई थी। इम्पोर्टेड आइटम, ठीक है, इम्पोर्ट क्या करते थे ये, तो इम्पोर्ट यानी कि बाहर से जो चीज़ें मंगाते थे, तो उसमें आता है आइवरी यानी कि हाथी दांत हो गया, gold, copper and cedar wood, ये चीज़ें ये लोग इम्पोर्ट करते थे। एक्सपोर्ट बाहर क्या भेजते थे, वो था linen, wheat, glassware, jewellery and furniture, ये चीज़ें ये क्या करते थे, एक्सपोर्ट करते थे। इनके यहाँ होती थी तो बाहर इन्हें भेजते थे। फॉरेन ट्रेड इनका कंट्रोल किया जाता था किंग के द्वारा, ठीक है, यानी कि अदर कंट्रीज के साथ इनका जो ट्रेड था वो पूरी तरह से किंग के कंट्रोल में था। इसके अलावा बार्टर सिस्टम भी चलता था। बार्टर सिस्टम मतलब कि सामान के बदले सामान, ठीक है, वहाँ पर मनी का काम नहीं होता है। जैसे कि अभी हम लोग ऑनलाइन पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है, वहाँ मनी नहीं दे रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारी पेमेंट जो है इस तरीके से हो रही है, ठीक है। तो जैसे रुपीज़ में है इस तरीके से। इस समय में क्या होता था कि सामान के बदले सामान, जैसे कि हमें यहाँ देखने को मिल रहा है कि इसके हाथ में फ़िश है, एक पर्सन के हाथ में फ़िश है, दूसरे पर्सन के हाथ में गोल्ड है, ठीक है। तो वो क्या कर रहा है, फ़िश के बदले में गोल्ड ले रहा है या गोल्ड के बदले में वो फ़िश जो है वो ले रहा है। इस तरीके से सामान के बदले सामान वो लिया करते थे। अब बात करते हैं हम राइटिंग की। तो राइटिंग अगर देखें तो इजिप्शियन जो थे उन्होंने डेवलप की थी राइटिंग, जिसे कि कहा जाता था राइटिंग स्किल जो थी या राइटिंग पैटर्न जो था उसे कहा जाता था हायरोग्लिफिक स्क्रिप्ट, ठीक है। तो हायरोग्लिफिक स्क्रिप्ट ये इनकी स्क्रिप्ट थी। याद रखना है आपको कि जो इजिप्शियंस थे या अर्ली इजिप्शियंस जो थे उन्होंने जो डेवलप की थी राइटिंग स्क्रिप्ट, वो उसका नाम था हायरोग्लिफिक स्क्रिप्ट, ठीक है। लिखने के लिए क्या यूज़ करते थे, सिंबल्स का यूज़ करते थे। लगभग 2000 सिंबल्स का ये यूज़ किया करते थे, ठीक है। ये सारी चीज़ें कैसे पता चलती है, जो आर्कियोलॉजिस्ट होते हैं वहाँ पर जाते हैं, खुदाई करते हैं, उनसे चीज़ें मिलती हैं, उनके बेस पर ये सारी चीज़ें कही जाती हैं, ठीक है। तो लगभग 2000 सिंबल्स का ये यूज़ किया करते थे। आ, हर सिंबल का अपना अपना मतलब होता था, ठीक है। बाद में देखा गया कि इन्होंने सिंप्लीफाइड चीज़ों को करने के लिए डेवलप कर लिए थे अपने अल्फ़ाबेट्स, जिसमें कि 24 अल्फ़ाबेट्स होते थे, सॉरी 24 कॉन्सोनेंट होते थे, बट वॉवेल्स कोई भी नहीं था। अब बात करते हैं रिलीजन। तो जो इजिप्शियन थे वो बहुत सारे गॉड एंड गॉडेस की वर्शिप किया करते थे, ठीक है, जो कि कनेक्टेड थे किससे, नेचर से।
ठीक है, इसके अलावा रॉ एंड ओसिरिस, ये आपको ध्यान रखना है इनके गॉड के नाम और साथ ही साथ ये किसके गॉड थे। रॉ जो कि सन के गॉड माने माने जाते थे, ओसिरिस जो कि मृत्यु यानी कि डेथ के देवता माने जाते थे। ठीक है, तो Ra Osiris were among the most important god. ठीक है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट गॉड थे। The pharaohs were also worshipped as god. Pharaohs जो कि इनके किंग हुआ करते थे, उनकी भी वर्शिप एज अ गॉड किया जाता था। Each god has own temple and priest. Her god के अपने टेम्पल एंड प्रीस्ट हुआ करते थे। ओन फेवरेट गॉड, हर टाउन हर सिटीज जो थी उनके अपने गॉड हुआ करते थे। जैसे आपने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा था ना, हर सिटी के अपने पैटर्न गॉड हुआ करते थे, वैसे ही some animals and birds also worship. कुछ एनिमल्स एंड बर्ड्स जो थे उनकी भी वर्शिप की जाती थी, जैसे कि बुल हो गए, क्रोकोडाइल, जैकॉल, हॉक, इन सब की भी वर्शिप की जाती थी। Believed in life after death, तो इनका बिलीव था कि डेथ के बाद भी एक लाइफ होती है। ठीक है, Egyptian believed in life after death, तो ऐसा वो बिलीव करते थे। बॉडीज को वो प्रिजर्व करके रखते थे। ठीक है, preserve the body, preserve body known as mummy, जो बॉडी प्रिजर्व करके ये रखते थे उसे ममी के नाम से जाना जाता था। ठीक है, food, wine, clothes, furniture, jewellery and weapons were put into the tombs. जो कब्र होती थी, टॉम्स होती थी, उसके साथ वो ये सारी चीज़ें रखते थे। ऐसा इनका मानना था कि जिस क्लास के लोग होते थे, ठीक है, जैसे अभी हम लोगों ने देखा था ना, सोसाइटी को क्लासेस में डिवाइड किया गया था, तो जिस क्लास के लोग होते थे उसी के अकॉर्डिंग चीज़ें रखी जाती थी। ये माना जाता था कि जो अभी जिस तरीके से वो आगे रहेगा, ठीक है, जितनी चीज़ें उसके साथ रहेंगी उतना अच्छा उसकी, उतनी अच्छी उसकी लाइफ होगी। तो जैसे किंग वगैरह हैं उनके साथ बहुत सारी चीज़ें रहा करती थी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें रखी जाती थी। Tomb of the pharaohs, pharaohs जो राजाओं के टॉम्ब होते थे उनमें बहुत सारी चीज़ें रखी जाती थी। अब बात करते हैं decline of the Egyptian civilization. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा कि ये इजिप्शियन सिविलाइजेशन जो थी इसका अंत कैसे हुआ। ठीक है, जो इतनी रिच थी, इतनी डेवलप्ड सिविलाइजेशन थी। तो सबसे पहली चीज कि ये डिक्लाइन हुई जब यहाँ पर लास्ट डायनेस्टी का अंत होता है, उसी के साथ ही साथ इस सिविलाइजेशन का भी अंत हो जाता है। ठीक है, the decline of the Egyptian empire began with the fall of the new kingdom. तो नया किंगडम जो बना था उसके अंत के साथ ही साथ ये सिविलाइजेशन का भी अंत होता है। रीजन, रीजन क्या थे? रीजन था सबसे पहला इन्वेजन्स, ठीक है, फॉरेन इन्वेजन्स, साथ ही साथ इंटरनल रेबेलियन। अब देखिए बाहर से कोई भी एम्पायर है, बाहर से समय समय पर लोगों के आक्रमण हो रहे हैं, साथ ही साथ अंदर किसी न किसी बात को लेके विद्रोह हो रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, इसको पूरी तरह से कमजोर कर दिया।
अच्छा, इस पे फॉरेन इन्वेजन्स जो थे वो कोई एक नहीं था, समय समय पर होते रहे, बार बार होते रहे, ठीक है। Repeated invasions sometimes by the Babylonians, कभी बेबीलोनियंस के द्वारा हुए, कभी असीरियन जो थे उनके द्वारा हुए, कभी पर्शियन के द्वारा हुए, और फिर फाइनली जो है अलेक्जेंडर के द्वारा इस पे अटैक किया गया। और फिर अलेक्जेंडर जो था उसने यहाँ पर अपनी सिटी अलेक्जेंड्रिया जो थी वो इस्टेब्लिश की, ठीक है, establishment of the city Alexandria, ठीक है। बाद में अलेक्जेंडर का जो सेनापति था टॉलमी, ठीक है, उस वो यहाँ पर फाउंडर बना किसका, लास्ट डायनेस्टी का। जब टॉलमी की जो डायनेस्टी थी उसका अंत हुआ, उसी के साथ ही साथ इस इजिप्शियन सिविलाइजेशन का भी अंत हो गया। तो ये रीज़न थे इस सिविलाइजेशन के अंत के। तो बच्चों इस तरह हमारा ये चैप्टर होता है कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ एट LearnoHub. LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है। Thanks for watching.